Hi everyone, next JS project के इस पार्ट के अंदर हम लोग API बनाने वाले हैं रेस्टोरेंट्स को सर्च करने के लिए। अब रेस्टोरेंट्स को सर्च करना क्यों है? ताकि कस्टमर्स रेस्टोरेंट्स को सर्च करके वहां से फूड ऑर्डर कर पाएं। और इस पार्ट को ध्यान से देखना, यहाँ पे बहुत सारे सिनेरियोज बनने वाले हैं, काफ़ी सारा लॉजिक भी लिखा जाएगा। सो ध्यान से एक एक पॉइंट को देखना। अगर आपने इस पार्ट को ध्यान से नहीं देखा तो हो सकता है आप किसी न किसी पॉइंट को मिस कर दो। वैसे एक चीज़ और बता देता हूँ, रेस्टोरेंट्स को सर्च करने के पांच सिनेरियोज बनेंगे और इस पार्ट के अंदर हम लोग तीन सिनेरियोज कवर करने वाले हैं। जो बचे हुए दो सिनेरियोज हैं उनको आने वाले पार्ट्स में कवर करेंगे। इसका रीजन यह है कि अगर मैं पांचों के पांचों सिनेरियोज इसी पार्ट में कवर करने लग गया तो वीडियो की लेंथ काफी ज्यादा चली जाएगी। इससे हो सकता है आप कोई ना कोई पॉइंट मिस कर दो और हो सकता है आप बोर भी हो जाओ इतनी लेंथी वीडियो से। सो बेटर है कि तीन सिनेरियोज यहाँ पे कवर करें और आने वाले पार्ट्स के अंदर जो बचे हुए दो सिनेरियोज हैं उनको कवर कर लेंगे। अब पहले मैं आपको पांचों के पांचों सिनेरियोज बता देता हूं, बाद में हम लोग कोड वगैरह देखेंगे, इनके पॉइंट्स वगैरह देखेंगे अच्छे से। पहला सिनेरियो, मान लो जैसे ही यूजर यहाँ पे वेबसाइट के ऊपर आता है ना, और यहाँ पे सिलेक्ट प्लेस के अंदर और food enter food and restaurant के अंदर कुछ भी एंटर नहीं कर रखा, तो बाय डिफॉल्ट सारे के सारे जो रेस्टोरेंट्स हैं उनकी लिस्टिंग दिखेगी आपको यहाँ पे बैनर के जस्ट नीचे। अब आपके पास एक क्वेश्चन बन सकता है कि सारे के सारे रेस्टोरेंट्स, अगर हमारे पास दस हजार रेस्टोरेंट्स हो गए तो क्या सबकी लिस्टिंग दिखाएंगे? नहीं, जो हमारे पास टॉप फिफ्टी या फिर टॉप हंड्रेड रेस्टोरेंट्स रहेंगे ना उनकी ही लिस्ट दिखाएंगे। किसी पार्ट के अंदर हम लोग यहाँ पे लिमिट लगा देंगे कि इतनी ही लिस्टिंग दिखनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं दिखनी चाहिए, ठीक है। तो एक सिनेरियो तो ये हो गया कि अगर हमने प्लेस, रेस्टोरेंट का नाम या फिर फूड का नाम कुछ भी सिलेक्ट नहीं करा तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे फिफ्टी या फिर हंड्रेड रेस्टोरेंट्स दिखने चाहिए, एक सिनेरियो। सेकंड सिनेरियो, अगर आप लोग यहाँ से कोई प्लेस सेलेक्ट कर लेते हो, जैसे अभी के लिए हमारे पास तीन प्लेस हैं, दिल्ली, गुड़गांव, नोएडा, आपने यहाँ पे गुड़गांव सेलेक्ट कर लिया तो गुड़गांव के रेस्टोरेंट्स है ना उनकी लिस्टिंग आपको यहाँ पे दिखेगी, ठीक है। इस पार्ट के अंदर मैं आपको बता देता हूँ API बनाने वाले हैं, लिस्टिंग उसकी नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर बनाएंगे जो इसके बाद आएगा, राइट, बिकॉज यूआई वाला और बैकएंड वाला काम दोनों एक पार्ट में करेंगे तो अगेन वीडियो काफी लेंथी बन सकती है। सो दो सिनेरियो हो गए, पहला कुछ भी यहाँ पे एंटर नहीं है, बिल्कुल सब कुछ ब्लैंक है। सेकंड सिनेरियो ये है कि आप कोई भी एक लोकेशन सेलेक्ट कर लेते हो। थर्ड सिनेरियो ये है कि यहाँ पे आप लोग रेस्टोरेंट का नाम सर्च कर लेते हो। यहाँ पे आपने क्या करा, डायरेक्टली आपने मान लो डाल दिया डोमिनोज। सो जितने भी आपके आसपास के डोमिनोज हैं वो इसके अंदर दिख जाएंगे, या फिर जो टॉप फिफ्टी डोमिनोज हैं जिनसे सबसे ज़्यादा सेल हो रही है वो यहाँ पे दिख जाएंगे, ठीक है। तीन सिनेरियोज हो गए। चौथा सिनेरियो क्या बनता है कि आपने यहाँ पे रेस्टोरेंट की जगह पे फूड का नाम ऑर्डर कर दिया, जैसे कि आपने यहाँ पे कर दिया पिज्ज़ा या फिर आपने बर्गर या फिर सैंडविच, कुछ भी ऑर्डर कर दिया, लिख दिया, तो वो सिनेरियो इस पार्ट के अंदर कवर नहीं करेंगे। बट आने वाले टाइम के अंदर क्या करेंगे कि उस फूड के सर्च से भी, मान लो आपने जो भी फूड डाला है उसके बिहाफ पे भी रेस्टोरेंट्स की लिस्ट दिखाएंगे कि कौन से कौन से रेस्टोरेंट्स हैं जो इस फूड को सेल कर रहे हैं। उसके बाद मान लो आपने एक साथ कोई लोकेशन भी डाल दी और रेस्टोरेंट का नाम या फिर फूड का नाम भी डाल दिया, तो भी उनकी लिस्टिंग आनी चाहिए। और ये वाला सिनेरियोज भी हम लोग आने वाले पार्ट में कवर करेंगे। सो तीन सिनेरियो यहाँ पे कवर करने वाले हैं। एक जो बाय डिफॉल्ट लिस्टिंग, जो भी जहां पे हम लोग कुछ भी सिलेक्ट नहीं करेंगे, ना लोकेशन ना ही रेस्टोरेंट। दूसरा लोकेशन के साथ में, तीसरा रेस्टोरेंट्स के साथ में। ये तीनों पार्ट यहाँ पे कवर करेंगे। और जो चौथा होगा फूड आइटम के बेस के ऊपर लिस्टिंग और फूड आइटम प्लस प्लेस के, यानी कि दोनों ही जो इनपुट बॉक्स है इन दोनों के अंदर वैल्यू होगी। सो ये दो सिनेरियोज आने वाले पार्ट में कवर करेंगे। ऑलराइट, आई होप आपको चीजें ऐसे अच्छे समझ में आ गई होंगी कि हम लोग क्या बनाने वाले हैं। और ये हमारी Next JS की प्लेलिस्ट है जिसके अंदर 31 पार्ट्स आ चुके हैं और भी बहुत सारे पार्ट आने वाले हैं। पूरी प्लेलिस्ट देखना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया। सो, अब हम लोग एपीआई बनाना शुरू करते हैं। और सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक एपीआई का राउट बनाता हूँ। सो, अभी आपको पता है कि हम लोग हम लोगों ने कस्टमर्स नाम से एक फोल्डर बनाया था जस्ट रिसेंट पार्ट के अंदर ही, और उसके अंदर लोकेशंस नाम से एक और फोल्डर बना रखा था। अगर मैं यहाँ पे लोकेशंस दिखाता हूँ तो इसके अंदर एक राउट बना हुआ है, बट लोकेशन नहीं चाहिए हमें, क्या चाहिए कस्टमर्स के लिए रेस्टोरेंट्स की लिस्ट। तो मैं डायरेक्टली यहाँ पे कस्टमर्स के लिए ही एक और राउट बना दूंगा, राउट डॉट जे एस, ठीक है। देन हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एक्सपोर्ट करेंगे, एक्सपोर्ट देन फंक्शन का नाम, यहाँ पे फंक्शन गेट फंक्शन रहेगा। और हमें पता है कि जब भी हम लोग एपीआई बनाते हैं तो हमें वहाँ पे प्रोमिसेस को हैंडल करना होता है, तो मैं यहाँ पे असिंक भी कर देता हूँ। आफ्टर दैट हम लोग यहाँ पे रिटर्न करेंगे वैल्यू नेक्स्ट रिस्पॉन्स के साथ, तो ये अपने आप ऊपर से इंपोर्ट हो जाएगा डॉट जेसन। और इसके अंदर अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, simply success success true return कर देता हूँ। अब एक बार इस बात को चेक कर लेते हैं, बाद में धीरे धीरे चीजें इसके अंदर रिटर्न करेंगे। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे एपीआई लिखूंगा, एपीआई के बाद कस्टमर। तो देखो सक्सेस ट्रू यहाँ पे दिख गया हमें, ठीक है। अब हमें नेक्स्ट चीज क्या करनी है, आ, यहाँ पे ना मान लो आपको लोकेशन के बेस के ऊपर सेलेक्ट करना है, तो आप कैसे करोगे, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क डालोगे और यहाँ पे लोकेशन डालोगे दिल्ली, इस तरीके से दिल्ली, नोएडा, गुड़गांव, जो भी लोकेशन बनेगी इस तरीके से बनने वाली है वो, ठीक है। सो यहाँ से हम लोग चेक करेंगे कि लोकेशन आई है हमारे पास या फिर हमारे पास आ, आप कह सकते हो कि रेस्टोरेंट का नाम आया है, ठीक है, उस तरीके से। इस चीज को हम लोग यहाँ पे आइडेंटिफाई करेंगे कैसे, यहाँ पे कैसे गेट करेंगे। देखो सिंपली जो हम लोगों ने यहाँ पे पैरामीटर, इसको बोलते हैं क्वेरी पैरामीटर, जो क्वेरी पैरामीटर पास करा है उसको यहाँ पे गेट करना पड़ेगा। सो उसको गेट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, लेट से एक बार के लिए आप एक वेरिएबल ले लेते हो क्वेरी पैरम्स के नाम से, राइट। और इसके अंदर हम लोग सिंपली क्या करेंगे, एक रिक्वेस्ट पास करेंगे, गेट करेंगे रिक्वेस्ट इस तरीके से, और इस रिक्वेस्ट से हम लोग निकालेंगे रिक्वेस्ट डॉट नेक्स्ट यूआरएल, ये एक पैरामीटर होता है और यूआरएल के अंदर आरएल होंगे वो जो स्मॉल होंगे। देन सर्च पैरम्स इस तरीके से। सो, अब इसके अंदर जो हमें मिला है ना वो एक फंक्शन होता है। अब इसको करने के लिए आप लोग एक बार के लिए कंसोल डॉट लॉग लगा लो कंसोल डॉट लॉग और इसको हम लोग क्या करेंगे क्वेरी पैरम डॉट गेट जो भी आप यहाँ से पास करते हो जैसे आपने यहाँ पे लोकेशन पास करी यहाँ पे तो इसको यहाँ पे गेट कर सकते हो लिखोगे लोकेशन जैसे यहाँ पे ये लिखोगे और अब आप इसको हिट करते हो तो अब आप देखोगे यहाँ पे आके यहाँ पे दिल्ली लोकेशन आ गई है। अगर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ लेट से नोएडा तो यहाँ पे मुझे क्या लोकेशन मिल गई? नोएडा लोकेशन मिल गई। सो जो भी यहाँ पे लोकेशन डालेंगे हमें यहाँ पे मिल गई। अब इसी तरीके से मैं यहाँ पे डाल देता हूँ लेट से रेस्टोरेंट इसको मैं हटाता हूँ पहले। रेस्टोरेंट डाल देता हूँ बी बी क्यू यानी कि बारबेक्यू नेशन तो जैसे यहाँ पे B B Q not Barbeque Nation actually B B Q right but अब ये गेट नहीं हुआ बिकॉज़ यहाँ पे हम लोगों ने रेस्टोरेंट को गेट कर रखा था। सो, अगर मैं यहाँ पे लगा दूँगा रेस्टोरेंट इस तरीके से आ, क्या स्पेलिंग में टाइप कर दिया मैंने? यहाँ पे I guess you miss कर दिया मैंने राइट जब आप यहाँ पे आओगे तो अब आप यहाँ पे चेक करोगे आपको क्या मिल गया? बारबेक्यू भी मिल गया, ठीक है? बीबीक्यू जो हम लोगों ने लिखा है, ये भी मिल गया, ठीक है? तो इस तरीके से आप लोग क्वेरी पैरम्स को गेट कर सकते हो। सो सिंपली इन सब केसेस को मैं अभी कवर करूँगा बट सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि कनेक्शन बनाते हैं डेटाबेस का। सो मैं आप लिखता हूँ मोंगोडीबी डॉट कनेक्ट और कनेक्ट के अंदर हम लोग यहाँ पे क्या पास करेंगे? क्वेरी स्ट्रिंग कनेक्शन स्ट्रिंग है sorry not query string so यहाँ पे लिखूँगा कनेक्शन स्ट्रिंग और जो सेकंड पैरामीटर होता है उसके अंदर हम लोगों को सिंपली लिखना होता है यूज न्यू यूआरएल पार्सर और यहाँ पे डाल देंगे सिंपली ट्रू। तो हमारा कनेक्शन बन गया बट हमें यहाँ पे क्या यूज करना पड़ेगा? अवेट बिकॉज़ ये एक प्रॉमिस रिटर्न करते हैं। ठीक है जी, ये हो गया। नेक्स्ट चीज हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे सिंपली एक लेट ले लेते हैं रिजल्ट के लिए। Let result equal to again हमें अब अवेट यूज करना पड़ेगा बिकॉज़ जो स्कीमा होती है सेम वही चीज रिटर्न करती है प्रॉमिस रिटर्न करती है। तो यहाँ पे लिखूँगा रेस्टोरेंट स्कीमा डॉट फाइंड और जैसे मैं यहाँ पे फाइंड करूँगा इस रिजल्ट को मैं सिंपली यहाँ पे पास कर देता हूँ। आप देखोगे सारे के सारे रेस्टोरेंट्स यहाँ पे आ जाएँगे। यहाँ पे देखो जितने भी रेस्टोरेंट्स हैं सारे के सारे यहाँ पे आ गए। आई गेस पाँच छह रेस्टोरेंट्स हैं आ गए हैं। यहाँ पे आप चेक भी कर सकते हो एक ही रेस्टोरेंट को, राइट यहाँ पे, ठीक है। बट अभी ये ना रेस्टोरेंट फिल्टर्ड नहीं है, बाय डिफॉल्ट ये आने चाहिए इस रिक्वेस्ट के ऊपर, इस रिक्वेस्ट के ऊपर आने चाहिए, ठीक है। बट अगर मेरे पास यहाँ पे लोकेशन आई है तो उस लोकेशन के हिसाब से वो फिल्टर होनी चाहिए, बिकॉज अभी अगर आप चेक करोगे तो देखो कौन सी कौन सी लोकेशन है, सिंपली दिल्ली है, गुड़गांव है, नोएडा है, सारी की सारी लोकेशन के लिए आ रहे हैं। तो अगर आप कोई लोकेशन के हिसाब से डालते हैं तो उसके हिसाब से आने चाहिए। देन उसके लिए हम लोग यहाँ पे सिंपली क्या कर सकते हैं, एक कंडीशन बनाएँगे और कंडीशन क्या रहेगी कि if query params dot get, और ये है हमारे पास Location इस तरीके से, राइट। तो हमें हमें यहाँ पे फिल्टर बनाएंगे, फिल्टर लेट फिल्टर, और जो बाय डिफॉल्ट फिल्टर है ये है एम्प्टी। अगर हम लोग यहाँ पे आ रही है Location है तो हम लोग सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे फिल्टर डॉट सिटी। अब मैंने सिटी क्यों डाला, आप यहाँ पे देखो, मैं कलेक्शंस ओपन करता हूँ, राइट, एंड आप यहाँ पे देखोगे कि जो हमारे पास ये Location है ये सिटी वाली फील्ड के अंदर स्टोर है, राइट। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सिटी इक्वल टू, और यहाँ पे सेम इस चीज को यहाँ पे पास कर देंगे लाइक दिस, इस तरीके से। ऑलराइट, अब मैं क्या करता हूँ, जो फिल्टर है ना इसको पास कर देता हूँ यहाँ पे। यहाँ पे मैंने लिख दिया फिल्टर। सो, अब इसको टेस्ट करते हैं। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, बाय डिफॉल्ट चेक करता हूँ कि अगर मैंने यहाँ पे कुछ भी नहीं डाला तो पूरी की पूरी लिस्ट आ रही है, बिल्कुल आ रही है। और अब मैं यहाँ पे डालता हूँ क्वेश्चन मार्क Location, और Location के अंदर सबसे पहले जो डी है ना मैं उसको कैपिटल करके डालता हूँ इस तरीके से। तो अब आप देखो, ओके ये तो कुछ और ही हो गया, क्वेश्चन मार्क then Location, और इसमें जो डी होगा वो मेरा कैपिटल होगा कुछ इस तरीके से। सो देखो ये, अच्छा ये डी स्मॉल ही रह गया। अब ये डी कैपिटल क्यों कर रहा हूँ मैं आपको एक सेकंड के अंदर अभी बताऊंगा। यहाँ से सर्च करो तो देखो जो Restaurant है यहाँ पे उसकी एंट्री आ गई है, ठीक है, और जो एंट्री के अंदर सिटी है, Location क्या है, दिल्ली है। बट अब इसके अंदर भी एक सिनेरियो है। अब मान लो मैंने क्या करा, यहाँ पे स्मॉल डी पास कर दिया, सिंपली यहाँ पे आता हूँ और मैंने स्मॉल डी पास कर दिया कुछ इस तरीके से। सो जैसे मैंने पास करा कुछ Location आई नहीं यहाँ पे। रीजन बीइंग जो ये फिल्टर होता है ना, जो हम लोग यहाँ पे फाइंड में पास कर रहे हैं, ये केस सेंसिटिव होता है। इसको केस इनसेंसिटिव बनाने के लिए हमें एक regex पास करनी पड़ेगी, ठीक है। तो regex बनाते हैं। regex सिंपली क्या करेगी, ये चेक करेगी चाहे स्मॉल लेटर है चाहे कैपिटल लेटर है, बट यहाँ पे मान लो मैंने जो फर्स्ट लेटर है दिल्ली का वो स्मॉल डाल दिया, कैपिटल डाल दिया, लास्ट वाला जो मर्जी डाल दिया, सबके केस के ऊपर बस दिल्ली मैच होना चाहिए, Location के हिसाब से हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सिंपली सबसे पहले मैं यहाँ पे एक लेट लेता हूँ सिटी करके, और इसके अंदर जो हमारे पास यहाँ पे क्वेरी पैरम है वो डाल देता हूँ कुछ इस तरीके से, ये मैंने डाल दिया, राइट। अब हम लोग क्या करते हैं, आ, जो सिटी है ना थोड़ा सा इसको अलग तरीके से लिखते हैं। जो हमारे पास आ, ये फिल्टर बनाया हम लोगों ने अलग तरीके से, कैसे, अभी ओ, क्या, क्या हो रहा है, जस्ट अ सेकंड, इसको मैं ऐसे रिमूव करता हूँ एंड then यहाँ पे सिंपली लिखेंगे हम लोग फिल्टर यहाँ पे इक्वल टू सबसे पहले यहाँ पे डालेंगे सिटी का नाम, हम लोग सिटी सर्च कर रहे हैं तो सिटी डालेंगे, देन एक और ब्रेसेस डालेंगे यहाँ पे और इसके अंदर लिखेंगे डॉलर regex इस तरीके से, एंड देन यहाँ पे रहेगा colon new R E G regex expression, इसको regex एक्सप्रेशन बोलते हैं अगर फुल फॉर्म में बोलना हो तो, अभी R E G E X P है। इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, जो एक्सप्रेशन है आ, वो हमें डालना है। जैसे कि हम लोगों को सिटी डालनी है, बट सिटी के साथ में सिटी वो कैपिटल भी हो सकती है, स्मॉल भी हो सकती है। जो सेकंड पैरामीटर है इसके अंदर आई डाल देंगे, इसका मतलब है कि इसको केस इनसेंसिटिव बना दो, और ये जो फिल्टर है यहाँ पे पास हो ही रहा है। अब हम लोग यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे सर्च करते हैं, देखो अब दिल्ली आ रही है। इवन मैंने यहाँ पे आ, अच्छा यहाँ पे तो कैपिटल डी ही डाल दिया मैंने, राइट। तो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे स्मॉल डी डालता हूँ इस तरीके से, और ये रहा स्मॉल डी वाला। तो देखो अब यहाँ पे स्मॉल डी डला हुआ है और यहाँ पे आप देख सकते हो प्रॉपरली हमारे पास जो सिटी है वो कैपिटल की आ रही है, बट मैं सारे के सारे लेटर कैपिटल डालता हूँ। स्टिल देखो यार ये दिल्ली डालता हूँ एंड देन यहाँ पे आप स्टिल देख सकते हो, स्टिल हमें रिजल्ट मिल रहा है हमें properly, right. So case insensitive हो गया और हमारे पास प्रॉपरली काम कर रहा है। अब एक चीज तो हो गई, सेकंड चीज अगेन हम लोग जो आ, बिना सर्च पैरामीटर क्वेरी पैराम के जो एपीआई वो भी चेक कर रहे हैं, वो भी प्रॉपरली काम कर रही है। अब जो नेक्स्ट चीज आती है वो आती है हमारे पास Restaurant कि जो Restaurant है अगर उनमें कुछ डालते हैं तो उनमें भी कुछ आएगा कि नहीं आएगा। अभी के लिए सबके सब आ रहे हैं, तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसमें डालता हूँ एल्स इफ, और एल्स इफ के अंदर हम लोग सिंपली यहाँ पे डालेंगे क्वेरी पैरम जो यहाँ पे हम लोगों ने लिखा हुआ है। इसको कॉपी करेंगे, इसमें डालेंगे, यहाँ पे डालेंगे Restaurant, Restaurant के अगर Restaurant आएगा तो क्या करना है, तो इन दोनों लाइन को भी कॉपी कर सकते हो आप चाहो तो, और इसको यहाँ पे पेस्ट करेंगे। इसके अंदर कुछ कुछ चीज चेंज करनी है, जैसे कि इसके अंदर सबसे पहले डालेंगे नेम। यहाँ पे Restaurant के नेम वाली फील्ड है ना, अगर यहाँ पे देखोगे तो Restaurant का नाम कहाँ है, इस नेम वाली फील्ड के अंदर, राइट। सो इसका नाम डालेंगे एंड देन यहाँ पे भी हम लोगों को Restaurant ही डालना पड़ेगा, और जो सिटी है इसको भी मैं यहाँ पे चेंज कर दूंगा नेम के अंदर, और यहाँ पे भी जो फील्ड है ये भी नेम ही रहेगी, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे इसके हिसाब से सर्च करते हैं, मैंने बीबीक्यू डाला तो आप देखो बीबीक्यू वाला वन ही रिजल्ट आया। अब इसके अंदर एक मजा और है, अगर मैं डायरेक्टली जस्ट बी डाल दूंगा ना तो भी जितने भी बी नाम से Restaurant आ रहे हैं वो सारे के सारे आ जाएंगे, जैसे बारबेक्यू हो गया, बर्गर किंग हो गया, और मान लो जैसे कि मैंने डाल दिया किसी में जी डाल दिया, तो जी से जितने भी Restaurant आ रहे हैं वो दिख जाएंगे यहाँ पे, इस बर्गर किंग के अंदर ये वाला है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे डालता हूँ एच, तो एच डालते ही जितने भी रेस्टोरेंट्स के नाम के अंदर एच आ रहा है, जैसे कि हल्दीराम है, एच आर ट्वेंटी सिक्स है, सारे के सारे आ गए, राइट। तो अब Location नहीं डालते हैं, डायरेक्टली यहाँ से सर्च करते हैं तो भी हमें सारे के सारे Restaurant मिल रहे हैं। यहाँ पे मैंने कोई Location डाली, जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ नोएडा, तो आप देख सकते हो नोएडा वाले रेस्टोरेंट आ रहे हैं। और अगर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ लेट्स से रेस्टोरेंट में बीबीक्यू, तो इस रेस्टोरेंट के हिसाब से भी आ रहे हैं। सो तीनों केस हमारे कवर हो चुके हैं और जो केस इनसेंसिटिव वाली चीज़ थी वो भी कवर कर ली है, टेस्ट भी कर लिया इसको। इसमें कुछ डाउट है, कुछ कंफ्यूजन है, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलना। ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, बट इससे मुझे बहुत वैल्यू मिलती है। Thank you so much for watching this video.